नमस्कार मैं अधिती खबरिलाल टीवी देखरे सभी दोश्कों का स्वागत है उत्राखन की बीजीपी सरकार ने यूनिफॉम सिविल कोर्ट का प्रसाफ विधान सबा के अंदर रखा बहुत से लोगा ने बहुत सी बाते बोली लेकिन सबसे ज़्यादा हसी जानते हैं मुझे किसकी बात पर आई और किसकी बात सुनकर ज़्यादा हसी आई हेमा मालनी की दोस्तो एक पत्रकार ने हेमा मालनी से संसा सत्र में संसा के बाहर सवाल पूछा कि भाई आपका इस UCC ड्राफ्ट पर क्या ठीक है आप क्या कहना चाहती है तो हेमा मालनी ने महिलाओं के अधिकारों पर बहुत सी बाते खुल कर बोली कि ये सभी वर्ग की महिलाओं के लिए बहुत ही अच्छा है सबी धर्म की महलाओं के लिए बहुत ही अच्छा है अब आप कहेंगे दोस्तों के इसमें हसी वाली क्या बात है हिमा मालनी ने तो सही तो कहा है बात तो ठीक भी है लेकिन दोस्तों ये वही हिमा मालनी है जिनोंने अपने वक्त में केवल और केवल शादी करने के लिए हिंदू होने के बावजद मुस्लिम बन कर शादी की थी दोस्तों मैरिज एक्ट में कोई भी हिंदू मर्द अगर शादी करता है तो वो बिना तलाक लिए दूसरी शादी नहीं कर सकता धरमेंदर पहले से ही शादी शुदा थे जब वो हेमा माली से प्यार में पड़े और हेमा माली से भी उनसे प्यार करती थी दोनों के अफेर के चर्चे बॉलिवुड में आम हो चले थे लेकिन धरमेंदर के सामने एक दूविदा थी वे अपने पहले बीवी को नहीं छोड़ सकते थे और छोड़ना भी नहीं चाहते थे 1989 में ये वो साल था जब धरमेंदर और हेमा माली दोनों मुस्रिम धरम में कनवार्ट हो गए और 1980 में इन दोनों ने शादी कर दी और मुस्रिम धरम में इन्हों ने अपना नाम दिलावर खान और हेमा माली ने अपना नाम आईशा भी रखा इसके बाद दोनों ने एक साल का ग्याप लेकर शादी कर ली क्योंकि दोस्तों हमारे देश में अभी भी मुस्ल्मानों को एक शादी होने के बावजुद भी पहली बीवी को बिना तलाक दिये दूसरी शादी करने का अधिकार है उस अधिकार का इस्सेमाल करके धर्मेंदर और हेमा मालने ने शादी की धर्मेंदर और हेमा मालने की शादी अभी भी चल रही है और ये जो बात बोल रही है वो बात लव बाजी की ही है अगर आप धर्मेंदर और हेमा मालने की second marriage type करेंगे या धर्मेंदर की first wife marriage type करेंगे तो आपको इतने सारे interview इतने सारी photos मिल जाएंगी जिसमें आपको कुछ भी बताने की या मुझे समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन मैं फिर भी कहूंगी दोस्तों ये धर्मेंदर और हेमा माननी का निजी फैसला है लेकि पूरी दुनिया जानती है कि केवल और केवल शादी करने के लिए इन्होंने इसलाम धर्म को कबूल किया था मतलत जिन्होंने खुद हिंदु धर्म एक्ट का मखोल उड़ाया मजाक उड़ाया जो नने खुद केवल शादी करने के लिए धरम का परिवर्तन किया वो दूसरों को यूनिफॉर्म सिवल कोड पर अगर लेक्चर दे और महिला अधिकारों पर दूसरे धरम के महिलाओं के अधिकारों पर लेक्चर दे रहे हैं इससे ज़्यादा फणी बात और क्या ही हो सकती है दोस्तों आप इस मद्दे पर क्या सोचते हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं ऐसे और भी अपडेश चाने के लिए बने रेक अबरिला टीवी के साथ धन्यवाद